आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे फिर से। चलो पिछले वीडियो में India size and location part one जो था उसमें हम लोगों ने पढ़ा था लेटीट्यूड के बारे में। इस सीरीज़ में जो है हम पढ़ेंगे LONGITUDE के बारे में। तो ये पूरा वीडियो देखने के बाद क्या सीखोगे कि व्हाट इज़ LONGITUDE, ठीक है, longitudinal extent of India, India का लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट क्या है, और कुछ न्यूमेरिकल्स किस पे, टाइम जोन पे। अब दिमाग में आता होगा कि ये ज्योग्राफी में न्यूमेरिकल्स कहाँ से आ गए। चलो थोड़े से आ गए हैं, ज़्यादा परेशान मत होना, बस एक ही चैप्टर में है। तो चलो समझ में आता होगा तो चैनल को लाइक करो, कमेंट करो जो तुम्हें डाउट होते होंगे, और शेयर भी करो। तो हम बात करते हैं कि LONGITUDE होता क्या है। सबसे पहले व्हाट इज़ LONGITUDE। तो ऐसे lines of LONGITUDE they are also called meridians, ठीक है ना। ये लाइन जो है जो अर्थ को दो हिस्से में डिवाइड करता है, कैसे, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल, याद है ना लेटीट्यूड में हम लोगों ने पढ़ा है। ये लाइन जो सीधा लेटा हुआ दिख रहा है दो हिस्से में डिवाइड कर रहा है, दिस इज कॉल्ड इक्वेटर। और यहाँ पे जो दो हिस्से में डिवाइड कर रहा है इसको प्राइम मेरिडियन बोल रहे हैं, ठीक है। ये ऐसी कोई लाइन नहीं है, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ, पिछले वीडियो में भी बात की थी, ऐसे कोई इमेजिनरी लाइन नहीं है, बस समझने के लिए, जो तुम्हारे भेजे में टेंशन देने के लिए ऐसे लोगों ने बना दिया, ठीक है ना। तो ये कैसे है, नॉर्थ टू अर्थ, अर्थ को डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये जो देख रहे हो ये अर्थ के शेप के कारण इस तरह से है। तो ये नॉर्थ टू साउथ जो है अर्थ को डिवाइड करते हैं, और डिस्टेंस जब मेज़र होगा तो ऐसे मेज़र होगा, ठीक है। जैसे लेटीट्यूड में याद है ना, इस तरह से हम लोगों ने डिस्टेंस किया था कैलकुलेट। तो यहाँ पे भी जो होगा ये डिस्टेंस ऐसे मेज़र होता है कि एक LONGITUDE से दूसरे LONGITUDE के बीच में डिस्टेंस क्या है। तो ये LONGITUDE जो होंगे ऐसे ईस्ट और ये यहाँ से वेस्ट होंगे। तो अर्थ जो है एक सर्कल कितने का होता है, 360 का। तो इस साइड में जो ईस्ट साइड में होंगे टोटल LONGITUDE कितने होंगे, 180, और इस साइड में कितने होंगे, 180। क्लियर है ना। तो इक्वेटर में जो होता है यहाँ पे इस पार्ट पे देखो, at the equator LONGITUDE lines are the same distance apart as latitude lines, ठीक है ना। यहाँ पे सेम डिस्टेंस पे होंगे 1 1 किलोमीटर, याद है। लेकिन ये जब डिस्टेंस बढ़ता जाएगा, मतलब इक्वेटर से जब हम इस पार्ट पे बात कर रहे हैं, इस ये इक्वेटर है, तो यहाँ पे जो डिस्टेंस होगी इस जगह पे और इस जगह पे, दोनों जगह यहाँ पे 1 1 किलोमीटर के ही आएँगे, ठीक है। और जैसे जैसे हम बढ़ते जाएँगे यहाँ से ईस्ट डायरेक्शन की ओर, ठीक है, या इसको समझ लो कि जैसे जैसे हम 0 डिग्री से 60 डिग्री की ओर मूव किए तो क्या हो गया, ये डिस्टेंस जो है <clears throat> घटता जाएगा, और ये डिस्टेंस देखो 56 किलोमीटर तक हो जाता है, और पोल में आके आके लगभग ये 0 के बराबर हो जाता है। देखो इसका ये मतलब समझो कि ये वाले जो पार्ट है ना, इस जगह पे जो होगा, इस पार्ट पे जो होगा, यहाँ पे जो डिस्टेंस होगी वो ज़्यादा होगी, और जब इस यहाँ से दूर जाते जाएँगे, दूर जाते जाएँगे, इधर जाते जाएँगे, तो ये डिस्टेंस जो है घटती जाएगी आपस में, है ना, कि वन LONGITUDE से अनदर LONGITUDE के बीच के डिस्टेंस जो होंगे वो घटते जाएँगे, ठीक है। क्लियर है, चलो आगे बढ़ो।
अब इंडिया की लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करते हैं तो कितना है, याद होगा पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था लैटिट्यूडनल एक्सटेंट, तो इंडिया का 8 डिग्री से 37 डिग्री है। अगर डिफरेंस निकालो ना तो दोनों का लगभग 30 डिग्री डिफरेंस आता है। सेम how longitudinal extent जो है, ये पार्ट कौन सा है, स्टेट, यहाँ पे गुजरात है, कच्छ इधर, और इधर है कौन सा, याद करो अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश इधर है, तो यहाँ से यहाँ के जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट है ये कितने का है देख लो, 68 टू 97, ये भी लगभग 30 है। मतलब लेटीट्यूड की बात करें या LONGITUDE, दोनों के डिफरेंस है लगभग 30 डिग्री है, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन होंगे, जनरल क्वेश्चन है लेटीट्यूड और LONGITUDE में, परेशान नहीं होगा कि क्या क्वेश्चन आ गया। बहुत सिंपल से क्वेश्चन है। क्या है कि प्राइम मेरिडियन क्या है, याद होगा हम लोगों ने पढ़ा अभी जस्ट कि एक लाइन जो अर्थ को दो हिस्से में डिवाइड करती है, ठीक है ना, जो इक्वेटर याद है, ऐसे डिवाइड कर रही है, मतलब हॉरिजेंटली दो हिस्से में डिवाइड कर रही है, इसको हमने इक्वेटर कहा। और वर्टिकल जो डिवाइड कर रहा है दो हिस्से में, इसको क्या कर रहे हैं हम, ये जो डिवाइड कर रहा है ये लाइन को हमने कहा क्या है, ये प्राइम मेरिडियन है या जीरो डिग्री LONGITUDE है। अब एक LONGITUDE से दूसरे LONGITUDE के बीच में डिस्टेंस होगा, मतलब जीरो डिग्री सपोज ये है और सपोज ये है, तो यहाँ से यहाँ लाइट जाने में या टाइम के लिए है जो है चार मिनट लगता है, ठीक है ना। अब दूसरा क्वेश्चन है कि व्हाट इज़ ग्लोब. ग्लोब क्या है, समझ में आता होगा, बार बार ग्लोब के क्वेश्चंस आते रहते हैं कि ग्लोब क्या है। अब देखो बहुत सिंपल से क्वेश्चन है, एकदम ग्लोब क्या है, बार बार देखते होगे स्कूल में तो तुम्हारे टीचर लेके आ जाते होंगे, चलो ग्लोब में जो है पढ़ाते हैं तुम लोगों को अर्थ क्या है। अब तुमको पता होगा कि सर ग्लोब में ही क्यों पढ़ाते हैं, कुछ और में क्यों नहीं पढ़ाते हैं। तो तुमको अर्थ के बाहर फेंक के तो नहीं जाके बोलेंगे ना कि जाओ भाई अर्थ को देख के आओ कि चारों साइड से कैसा है। तो सिंपल से है कि अर्थ जैसी एक चीज़ चाहिए। जैसे तुम मोबाइल फ़ोन की दुकान में गए तो मोबाइल वाले क्या करते हैं कि तुमको प-, क्या भरोसा है कि तुम मोबाइल लेके भाग जाओगे, तो आजकल डमी फ़ोन दिखाते हैं, ऐसा ही होगा। तो हालाँकि मोबाइल दुकान आजकल लोग कम जाते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं, फिर भी मान के चलो कि अगर मोबाइल फ़ोन की दुकान में कभी गलती से चले गए, कुछ दुकान तो है ही खुले, तो वहाँ पे तुमको एक डमी फ़ोन दिखा देंगे, ऐसा ही है, अगर आपको इंटरेस्टेड है, आप इंटरेस्टेड हो तो दो चार आपको रियल वाले दिखा देते हैं। तो ऐसा ही एक ग्लोब क्या है कि अर्थ का बिल्कुल कॉपी पार्ट है। अर्थ को हम ऊपर पे बैठ के, अर्थ के ऊपर में तो है ही ऑब्वियस है, मतलब अर्थ के ग्रेविटी से बाहर निकल के हम अर्थ को तो देख नहीं सकते, इसलिए globe is a man made spherical model of the earth, ठीक है ना। ये क्या है, बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है किसके लिए, कि एक्चुअल शेप ऑफ अर्थ का या टिल्टेड एक्सिस जो हम देखते हैं कैसे झुका है नहीं झुका है, ये सारे अर्थ के जानने के लिए हमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, ठीक है। क्लियर हो गया। अब देखो पूरी दुनिया में जो टाइम होते हैं अलग-अलग जगहों के टाइम अलग है। तो ये जो कौन से लाइन जो है LONGITUDE का जो टाइम हमें पता करने में हेल्प करता है, तो ऑब्वियस सा है कि green meridian, Greenwich meridian time या जीएमटी जिसको बोलते हो, जिस जो जीरो डिग्री LONGITUDE है, वही उसी से पूरी दुनिया के टाइम सेट होते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है what is I S T. I S T क्या है? अब जैसे ग्रीनविच टाइम से पूरी दुनिया के टाइम सेट हो रहे हैं, तो वैसा कोई ऐसा भी लाइन होगा, अगले, अ, स्ल-, अगले स्लाइड में हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। तो ऐसा कोई लाइन होगा जिससे हम इंडिया के टाइम के बारे में बात करेंगे। तो ये जो है इसको इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहा जाता है। इसकी वैल्यू है 82 एंड हाफ, ठीक है। चलो इसको अगले में बात करते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट लाइंस ऑफ लैटिट्यूड क्या होते हैं, तो इसको पिछले वीडियो में भी पढ़, पढ़ चुके हैं हम लोग। ये जो लाइन है ये इक्वेटर है, इधर देखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ठीक है, और यहाँ पे आर्कटिक सर्कल है, इधर यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है और इधर अंटार्कटिक सर्कल है, ठीक है, इधर पोल है, फिर दोनों साइड में नॉर्थ पोल साउथ पोल। तो ये जो है इंपॉर्टेंट लाइंस ऑफ LONGITUDE है। अब इधर से क्वेश्चन नहीं होना चाहिए, जो बेसिक्स के क्वेश्चन हैं क्लियर हमने कर लिया। चलो आगे देखते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम ये क्या है, पिछले वीडियो में भी बात कर, पिछले स्लाइड में भी बात कर चुके हैं आईएसटी के बारे में। तो आईएसटी क्या है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, जिससे 82 एंड हाफ ईस्ट LONGITUDE पे है, पूरा इंडिया का जो पार्ट है हम लोग ईस्ट LONGITUDE पे आ रहे हैं। और ये कहाँ से क्रॉस करता है, ये जो क्रॉस करता है ये ऐसा एक लाइन है, ठीक है। तो ये मिर्ज़ापुर उत्तर प्रदेश में जो है, नाम तो सुने होंगे, इलाहाबाद का नाम बदल गया है, नाम से याद आया, बहुत शहरों के नाम बदल रहे हैं, देखो अपना नाम मत बदल लेना। तो मिर्ज़ापुर का तो नाम नहीं बदला, लेकिन इलाहाबाद के नाम बदल गए हैं, क्या नाम है कमेंट में बताओ। और ये उत्तर प्रदेश में है। इससे सिंपल से समझो कि टाइम जोन का क्या मतलब है। देखो इस पार्ट में जो इंडिया का LONGITUDE है और ये अरुणाचल प्रदेश वाले LONGITUDE है, याद है 68 डिग्री 7 मिनट हमने पढ़ा, और यहाँ पे 97 डिग्री 25 मिनट है। अब दोनों को डिफरेंस निकालो तो कितना आता है, लगभग 30 डिग्री। तो यहाँ से यहाँ तक में क्या होंगे, सनराइज हमें पता है किधर होते हैं, ईस्ट में। तो सनराइज ईस्ट पार्ट में आ रहा है, तो सपोज यहाँ पे 4 ए एम में सनराइज आ रहा है यहाँ पे, तो हर LONGITUDE ट्रेवल करने में कितने मिनट लग रहे हैं, 4 मिनट, और इधर से इधर है 30 LONGITUDE, तो कितने मिनट लग जाएँगे, फिर से बता दूँ, ठीक है। देखो इस पार्ट पे सनराइज अगर मान लो कि कितने बजे हो रहा है, इस पार्ट पे सनराइज अगर सपोज 4 ए एम में हो रहा है, तो हर LONGITUDE को ट्रैवल करने में इसको 4-4 मिनट लग रहे हैं, तो 4-4 मिनट करते कितने हो गए, 30 LONGITUDE है, तो 30 इंटू फोर लग गए टोटल 120 मिनट। इसलिए तुम्हारे एक क्वेश्चन है कि why there is a difference between 2 hours from Arunachal Pradesh to Gujarat, क्यों? क्योंकि the Longitudinal value of Gujarat is 68 degree 7 minute and longitudinal value of Arunachal Pradesh is 97 degree. तो हर LONGITUDE पे उसको जो है 4 मिनट के लग रहे हैं, तो टोटल LONGITUDE कितने हो गए, 30। तो टो-, ट्रैवल करने में कितना लग गया, 120 मिनट। क्लियर है? चलो आगे बढ़ो। अब कुछ क्वेश्चन है यहाँ पे देखो LONGITUDE पे कि जैसे पहला क्वेश्चन है कि determine the local time of Thimphu located at 90 degree east longitude when the time at, एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना का, देखो एकदम ड्रॉ कर लो तुरंत से बन जाएगा कि एक जगह है थिम्पू, सपोज ये है, अब ग्रीनविच टाइम पे 12 बज रहे हैं, ठीक है, ये 12 हो रहे हैं, इसका पता है हमें 0 डिग्री है, तो ये किधर जा रहा है, बस डायरेक्शन हमें सोचना है, 90 डिग्री ईस्ट में जा रहा है, मतलब क्या है, ये राइट साइड में ईस्ट है, तो ये सपोज 90 डिग्री में है, ठीक है। अब यहाँ पे टाइम क्या होगा, तो हमें पता है कि 90 डिग्री है, मतलब 0 डिग्री से 90 डिग्री में कितने LONGITUDE हो गए, 90 LONGITUDE हो गए। तो एक LONGITUDE में 4 मिनट लग रहे थे सनलाइट को, तो 90 LONGITUDE में कितने हो गए, 360 लॉन्ग, 360 मिनट लग गए। फिर से बता देता हूँ, देखो कि ये जो पॉइंट है इस पॉइंट पे 12 बज रहे हैं। अब थिम्पू पूछ रहा है भूटान में जो है उसका लॉन्गिट्यूडनल वैल्यू 80 है, तो टाइम वहाँ क्या हो रहा होगा। तो ये पार्ट जो है ये 90 LONGITUDE है, इसका मतलब है कि यहाँ से यहाँ जाने में 90 लॉन्गिट्यूडनल डिफरेंस है। एक लॉन्गिट्यूडनल के लिए 90 मिनट लगे हैं, तो 4 LONGITUDE के लिए कितने लगेंगे, 360 मिनट। इसको अगर करो तो 6 आवर्स हो जाएगा, ठीक है, 6 आवर्स हो गया, 6 घंटे लग गए। तो 6 घंटे यहाँ पे 12 बजे हैं अगर दोपहर के, तो ये क्या होंगे, 6 पी एम हो जाएँगे। सिंपल सा है, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्या करना है कि calculate the time at Durban, longitudinal value कितना दिया है, ये मान लो जी एम टी है इधर, ठीक है, 30 डिग्री डरबन है कहीं पे, ये मान लेता हूँ कि 30 डिग्री यहाँ पे है डरबन, ठीक है। सेवन यहाँ पे पूछ रहा है calculate the time at Durban, Durban पे इस पार्ट का टाइम हमें पता करना है। When the time is seven A M, 7 बज रहे हैं, किधर, न्यूयॉर्क में। किधर है न्यूयॉर्क, 75 डिग्री वेस्ट पे, तो इधर ही होगा वेस्ट, मान लो कि ये पॉइंट पे है 75 डिग्री, ठीक है। तो यहाँ बज रहे हैं 7, तो देखो इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, क्योंकि हम बढ़ रहे हैं किधर, इस पार्ट से जो है ये हमारा जो मेरिडियन लाइन है, इस पार्ट से जब हम इधर की ओर बढ़ेंगे तो टाइम हमारा प्लस होगा, और इससे जब हम वेस्ट की ओर बढ़ेंगे तो टाइम माइनस हो जाएगा, ठीक है। बस यही कंसेप्ट याद रखना। तो हम इस पार्ट से बढ़ रहे हैं इधर की ओर, तो टाइम हमारा ऐड होगा। तो किधर बढ़ रहे हैं हम लोग अभी, हम भी बढ़ रहे हैं हम 30 डिग्री की ओर, तो 75 प्लस 30 कितना हो गया, 105। अब इतना लॉन्ग 4 का डिफरेंस होता है एक LONGITUDE में, तो टोटल डिफरेंस कितने हो गए, मल्टीपल कर दो, हो गए 420 मिनट, ठीक है। इसको आवर में कन्वर्ट कर दो और सेवन में ऐड कर दो, वही आंसर हो गया। चलो इधर बाकी के क्वेश्चन है सॉल्व करना, जो नहीं बनते मेरे से कमेंट में पूछो और मिलते हैं। इस बीच में तुम्हारे दिमाग में आता होगा कि जो पढ़ते हो कुछ और, एग्ज़ाम में कुछ और आता हो, बट यहाँ पे जो पढ़ोगे वही एग्ज़ाम में आएगा, ठीक है ना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, और मज़े से पढ़ो, टेंशन लेने का नहीं, ऐसे भी गर्मी बहुत पड़ रही है। चलो बाय बाय।